हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम प्रभात कुमार है और मैं आपको अपने चैनल Shuprabhat87 पर आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज हम लोग Rainbow Class 8 से लेसन नंबर फर्स्ट, जिस लेसन का नाम Another Chance है। फ्रेंड्स, इसका आज हम लोग, अ, वर्ड मीनिंग लिखने वाले हैं। मैं बता दूँ कि मैंने इसका हिन्दी अनुवाद और इसके क्वेश्चन आंसर का, अ, का, की जो वीडियो है उसको मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। तो अगर आप लोगों ने उसे नहीं देखा तो आप प्लीज़ जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक करें। फ्रेंड्स, यहाँ पर अगर आप देखोगे तो बहुत सारे वर्ड मीनिंग को मैंने लिखा हुआ है। जितने भी आपके लिए डाउट्स हैं उन सभी वर्ड मीनिंग को मैंने यहाँ पर कवर किया हुआ है। अगर आप इनको देख लेते हो तो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं बता दूँ कि हाउ, हाउ का मतलब होगा फ्रेंड्स कैसे, जो कि हमारे, अ, बुक में लिखा गया है। एंड साथ ही साथ फ्रेंड्स ऑप्टेन का मतलब होता है कि अक्सर, ऑप्टेन इसे हम बोलते हैं, ऑप्टेन का मतलब होता है अक्सर। वी का मतलब होता है हम, और विश का मतलब होता है इच्छा करना। राइट फ्रेंड्स, जैसा कि इस बुक में भी बताया गया है कि विश, विश का मतलब होता है इच्छा करना, फोर का मतलब होता है के लिए, राइट, या फिर जो फोर होता है इसका मतलब होता है के लिए। Another Chance का मतलब होता है अन्य मौका या अन्य अवसर। ठीक है फ्रेंड्स, आप देखिएगा तो यहाँ पर दिखाई देगा टू मेक। टू मेक का मतलब होता है बनाने के लिए। यहाँ पर अगर हम कोई, अ, चीज़ बना रहे हैं, फॉर एग्जांपल, अ, अगर हम अपने लिए कोई चीज़ बना रहे हैं, चाहे वो पर्सनालिटी हो या फिर अपनी कोई हैबिट को सुधार करने की यहाँ पर बात की जाए, तो वहाँ पर हम लोग टू मेक का यूज़ करते हैं। साथ ही साथ कोई अगर वस्तु भी बनाते हैं तो टू मेक का यूज किया जाता है। और फ्रेश बिगनिंग का मतलब होता है एक ताज़ी शुरुआत। राइट फ्रेंड्स, फ्रेश का मतलब ताज़ा या ताज़ी होता है और बिगनिंग का मतलब होता है शुरुआत। टू बोल्ट आउट का मतलब होता है सुधारने के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, टू बोल्ट आउट का मतलब होता है सुधारने के लिए। आवर मिस्टेक्स का मतलब होगा अपनी गलतियों को, राइट, तो आवर मिस्टेक्स का मतलब होगा कि अपनी गलतियों को। फेलियर इनटू विनिंग्स का मतलब होगा हार को जीत, आ, हार को जीत में बदलना। ठीक है, तो फेलियर इनटू विनिंग का मतलब होगा कि हार को जीत में बदल लेना। फॉर एग्जांपल, अगर आप कोई, अ, चीज़ जो है बदलना चाहते हो, जो कि आप फेल हो चुके हो, कोई, अ, गेम है या फिर कोई चीज़ है, तो अभी उसके लिए जो है आप, अ, इस एक तरह का सेंटेंस यूज कर सकते हो कि I want to change, I want to change my failure into winning. ठीक है, मैं अपनी जो है, अ, हार को जीत में चेंज करना चाहता हूँ, मतलब बदलना चाहता हूँ। टेक का मतलब होता है फ्रेंड्स लेना, आप देख सकते हो। अ न्यू का मतलब होता है एक नया दिन, अ न्यू डे का मतलब होता है एक नया दिन। यहाँ पर देखो फ्रेंड्स ब्रांड, ब्रांड की मैंने हिंदी नहीं लिखी हुई है, क्योंकि अगर आप पोएम को देखोगे तो पोएम में यहाँ पर आपको समझाया गया है, इस पूरे पो-, पोएम में बता, इस ब्रांड का मतलब ये बताया गया है कि एक ऐसा दिन जिसकी हम लोग शुरुआत करने के लिए कोई नया दिन नहीं ढूंढ सकते हैं, इसलिए यहाँ पर एक ये जो ब्रांड है, ठीक है फ्रेंड्स, ये नए दिन की ही भांति, मतलब इसको नए दिन के तौर पर ब्रांड को लिखा गया है, राइट, तो इसलिए मैंने ब्रांड की कोई हिंदी नहीं लिखी है।
तो अब आपके मन में आ रहा होगा कि हम लोग ब्रांड का मतलब क्या लिखेंगे। तो फ्रेंड्स आप ब्रांड का मतलब ब्रांड ही लिख सकते हो, राइट। अब देखिए यहाँ पर न्यू न्यू स्टार्ट का मतलब होगा नई शुरुआत, डीप डिजायर का मतलब होगा गहरी इच्छा, ठीक है फ्रेंड्स, जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है डीप डिजायर। यहाँ पर जो डिजायर लिखा गया है इसका मतलब इच्छा है, और ये इच्छा और जो विश मतलब इच्छा है उन दोनों में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, पर मैं इसको समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे इच्छा अलग अलग नहीं है, ये जो डिज़ायर है इसमें हम लोग कोई अपनी मन की इच्छा को, you know, कोई मन की जो इच्छा होती है उसे हम लोग बता नहीं सकते, बट वो इच्छा हमारे अंदर रहती है कि काश मैं अमीर हो जाता, काश मैं you know बहुत धनवान हो जाता या सक्सेसफुल हो जाता, तो ये हमारी डिज़ायर होती है। जबकि जो विश हम प्रस्तुत कर, प्रस्तुत करते हैं, जो विश की जो वर्ड मीनिंग होती है उसका भी मतलब इच्छा होता है। तो इस इच्छा का मतलब ये है कि हम खुल करके कोई कामना मांगते हैं, मतलब हे प्रभु हमारी you know नौकरी करवा दो या फिर और भी कुछ हमारी मनोकामना पूरा करा दो, तो वो विश अलग होता है थोड़ा इस डिजायर से, राइट। तो अभी देखो आप टू ट्राई का मतलब होता है कोशिश करने के लिए, एंड यहाँ पर जो विथ का मतलब होता है बेसिकली लोकल वर्ड है, मतलब काफ़ी छोटा सा वर्ड है, तो विथ का मतलब होगा साथ। ऑल our heart का मतलब होगा अपने पूरे मन से या अपने पूरे दिल से, ठीक है। तो आप मन लिख सकते हो तो दिल नहीं लिखोगे, और दिल लिखोगे तो मन नहीं लिखोगे, तो अपने पूरे मन से या दिल से आप दोनों लिख सकते हो। टू लिव का मतलब होगा जीने के लिए। लिटिल बेटर का मतलब होगा थोड़ा बेहतर या थोड़ा अच्छा। अगर थोड़ा अच्छा लिखते हो तो बेहतर मत लिखना, और बेहतर लिखते हो तो अच्छा मत लिखना। ऑलवेज का मतलब होगा हमेशा या सदैव, ठीक है। अभी हम ऑलवेज के साथ कोई वर्ड मीनिंग कैसे यूज कर सकते हैं, जैसे I always go to market, मैं हमेशा बाजार जाता हूँ। I always play cricket, मैं हमेशा क्रिकेट खेलता हूँ। तो इस तरीके से ऑलवेज का हम लोग यूज कर सकते हैं। ये एक वर्ब की तरह भी काम करता है, मतलब हेल्पिंग वर्ब की तरह भी काम करता है। तो यहाँ पर देखो friends, to forgive, to forgiving, to forgiving का मतलब होगा क्षमाशील रहना या सॉरी फ्रेंड्स क्षमाशील बनना, ठीक है। तो अभी क्या है कि आप बोल सकते हो कि I want to be a forgiving, मैं क्षमाशील बनना चाहता हूँ, ठीक है। तो आप इसके वो वर्ड के हिसाब से ऐड कर सकते हो। यहाँ पर टू ऐड का मतलब होगा जोड़ने के लिए, राइट। या फिर आप सिर्फ जोड़ना भी लिख सकते हो टू ऐड, जबकि जो कंप्लीट हिंदी होगा वो उसका होगा जोड़ने के लिए। यहाँ पर लिटिल सनशाइन का मतलब होगा थोड़ी सूरज की चमक, राइट। लिटिल सनशाइन का मतलब जैसा कि मैंने बताया अभी कि थोड़ी सूरज की आ, मतलब थोड़ी सी सूरज की चमक।
और वर्ल्ड का मतलब होगा संसार, जो कि बेसिकली हम जिस वर्ल्ड में रहते हैं, जिस संसार में हम रहते हैं, संसार का मतलब आपको पता होगा, जिसमें हम सभी लोग का घर है और हम पूरा जो देश है वो एक पूरे मतलब संसार के अंदर है, राइट। तो यहाँ पर देखिए friends, in which, in which का मतलब होगा जिसमें, राइट, जिसमें, ठीक है। तो इन विच का हिंदी मतलब होगा जिसमें। फॉर एग्जांपल मैं आपको एक हिंदी समझाने की कोशिश करता हूँ। अब एक और बात, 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 बात बता दूँ फ्रेंड्स कि इन विच का मतलब जिसमें या किसमें होता है, ठीक है। तो अभी मैंने यहाँ पर किसमें नहीं लिखा हुआ है क्योंकि मैं, हम लोग जो है बुक के हिसाब से ही हिंदी पढ़ रहे हैं, तो इसलिए मैंने आ, किसमें नहीं लिखा, ठीक है। तो आ, यहाँ पर मैं इन विच के हिसाब से एक वर्ड मीनिंग बताता हूँ, मतलब एक सेंटेंस बताता हूँ, ठीक है। I read, I read in which you read, ठीक है। अभी यहाँ पर यह है कि मैं पढ़ता हूँ उसमें जिसमें तुम पढ़ते हो, मतलब तुम जिसमें पढ़ते हो मैं उसी में पढ़ता हूँ। तो यहाँ पर इन विच का हम लोग यूज देख सकते हैं। यहाँ पर वी, वी आर लिविंग, या यहाँ पर देखो वी आर लिविंग या वी आर लिविंग मतलब हम जी रहे हैं, ठीक है, हम जी रहे हैं। वी आर लिविंग का मतलब होगा हम जी रहे हैं। ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का एक सेंटेंस लिया गया है। नीचे देखो फ्रेंड्स, तो सो का मतलब इसलिए होगा, नेवर का मतलब कभी नहीं, गिव अप डिजायर का मतलब होगा उम्मीद को छोड़ना, ठीक है। अभी एंड थिंक का मतलब होगा और सोचना, और थ्रू का मतलब होगा शुरू से आखिरी तक। अभी ये जो वर्ड मीनिंग है थ्रू, थ्रू का मतलब के से होकर भी होता है, मतलब होते हुए भी होता है, लेकिन शुरू से लेकर आखिरी तक इसका मतलब मैंने क्यों लिखवाया है, इस पोएम को हम लोग पढ़ते हैं तभी आपको समझ में आएगा। सबसे पहले फ्रेंड्स ये लास्ट की फोर, मैं बता दूं कि लास्ट की फोर लाइंस हैं जो कि मैंने इसे यहाँ पर लिखा हुआ है ताकि ये थ्रू की जो वर्ड मीनिंग है वो आपको मैं समझा सकूँ। तो आप देखोगे फ्रेंड्स तो बताया गया कि सो नेवर, इसलिए हमें कभी भी गिव अप डिजायर, इसलिए हमें कभी भी जो है अपनी इच्छा को नहीं छोड़ना सही चाहिए, एंड थिंक और सोचना चाहिए कि वी आर थ्रू, कि हमसे हो करके फार, यहाँ पर देखो कि वी आर थ्रू कि हम शुरू से हैं, फार फॉर देयर्स टुमारो, आने वाले कल के, कल के लिए हम शुरू से हैं, ठीक है, अभी आने वाले कल के लिए हम शुरू से हैं। एंड होप, और हमें उम्मीद रखना चाहिए of starting a new day, एक नए दिन की हमें जो है you know एक नए शुरुआत की हमें जो है उम्मीद रखना चाहिए। आई होप कि ये आपको लाइन समझ पा आ, आ, मैं समझा पाया हूँगा। नीचे अगर आप लोग देखेंगे तो कुछ और भी वर्ड मीनिंग मैंने दिया हुआ है, और वो ये है कि फोर का मतलब होगा के लिए, टुमारो का मतलब आने वाला कल, होप का मतलब आशा या उम्मीद होता है, स्टार्टिंग का मतलब होता है शुरुआत, अ न्यू का मतलब होता है एक नया। साथ ही साथ फ्रेंड्स ये सारे आपके वर्ड मीनिंग थे। अब यहाँ पर मैं आपको बेसिकली कुछ बात बता देना चाहता हूँ कि फ्रेंड्स अगर आप जो है Another Chance के हिंदी एक्सप्लेनेशन को देखना चाहते हैं, मतलब इसके हिंदी अनुवाद की वीडियो को देखना चाहते हैं, तो आप जो है प्लीज़ वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक करें।
एंड जो है आपको जो है क्वेश्चन आंसर भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। आप उस वीडियो को क्लिक कर, आप उस लिंक को क्लिक करते ही वीडियो तक पहुंच जाएंगे। साथ ही साथ फ्रेंड्स Rainbow Class 8 से रिलेटेड किसी भी तरह की अगर वीडियो आप ढूंढ रहे हैं तो आप प्लीज़ जो है Rainbow Class 8 की प्लेलिस्ट को चेक कीजिएगा, वहाँ पर आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी। उसी तरीके से अगर आप क्लास 7 या क्लास 6 के वीडियोस को ढूंढना चाहते हैं तो आप जो है प्लीज़ इसके वीडियो को, प्लीज़ इसके लिंक को आप ज़रूर क्लिक कीजिएगा। साथ ही साथ फ्रेंड्स एक और बात मैं बता दूं कि अगर आप जो है you know English सीखना चाहते हैं, इंग्लिश के बेसिकली हिंदी को सीखना चाहते हैं, मतलब कैसे हम लोग जो है इंग्लिश के हिंदी को बना सकते हैं, तो आप जो है How to learn English के प्लेलिस्ट को ज़रूर चेक करें। इसका भी मैंने जो है इस वीडियो के प्लेलिस्ट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप उसे ज़रूर देखें फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स मिलते हैं इसके अगले वीडियो में। मैं अगली ही नेक्स्ट जो इसकी लेसन है मैं उसके भी वर्ड मीनिंग को बना, बताने की ज़रूर कोशिश करूंगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा ये आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइए, ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोग का बहुत बहुत धन्यवाद।